अपने आप को उन्नत करना हो तो अच्छे लोगों का साथ रहना अति आवश्यक है साथियों, अति आवश्यक। जो भला ना चाहता हो, हित ना चाहता हो, जो किसी का भी भला ना चाहता हो, क्या आपको देगा? वो खुद तो दुखी है, आप उसके पास जाएँगे हो जाएँगे दुखी। सबको दुखी करता हुआ फिरता है और ऐसे लोगों के संगत में बहुत जुड़े हैं। और साथियों, जो ईर्ष्यालु होते हैं, ईर्ष्यालु, इनके पास भी फटकना मत। शास्त्रों में लिखा है ऐसे लोगों को दुश्मन समझकर त्याग देना चाहिए। ऐसे लोग दूसरों की सुख में जलते हैं, दूसरों को सुखी नहीं दे सक, देख सकते। ये ये दूसरों की तारीफ तो कभी करते ही नहीं है। छोड़ो, तारीफ करना तो क्या, तारीफ सुनना भी पसंद नहीं करते ऐसे हरामी लोग। साथियों ध्यान रखना, ये क्या कहते हैं, छोड़ो ना उसकी बात लेके क्यों आ गए हो, उसके बारे में काय को गपशप लड़ाते हो, क्या बात करता है उसके बारे में। फिर वो क्या करता है पता है, चुपके से अपने बारे में बात करवाने लगता है। मैं बहादुर हूं, मैं शेर हूं, मैं सब कुछ कर सकता हूं, मैं वो कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा। इस तरह की अभिमान और घमंड और सावधान ऐसे लोगों से, उसके पास भी फटकना मत। और सुनिए, कभी नास्तिक का संग मत करना। नास्तिक कौन? जिसको परमात्मा का, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का डर नहीं है, पाप का डर नहीं, वो पाप ही करता रहता है, गलत काम ही करता रहता है। ऐसे खराब लोग दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे, ऐसे लोगों के पास भी मत जाइए, संगत छोड़ दीजिए, ऐसे लोगों को छोड़ दीजिए। दिमाग ही खराब हो गया ऐसे लोगों का, भ्रष्ट है। ऐसे लोगों के पास उठेंगे बैठेंगे तो क्या हालत होगी, आपका भी मूड खराब कर देगा ये, आप भी पाप कर्म में प्रवृत्त हो जाएंगे, ध्यान देना। और साथियों, ज्यादा गुस्सैल व्यक्ति के पास भी मत रहना, मत रहे, रहिए ऐसे लोगों के पास। साथियों, जो आलसी होता है ऐसे व्यक्ति के पास भी नहीं बैठना चाहिए। आलसी, कामचोर, बहुत कामचोर होते हैं आलसी व्यक्ति। ऐसे व्यक्तियों के पास बैठेंगे उठेंगे तो आप भी बन जाएंगे आलसी। तो छोड़ देना चाहिए। Short and sweet, cut and clear. और साथियों, ऐसा नशा करने वाले, बीड़ी पीने वाले, शराब पीने वाले, सिगरेट खा पीने वाले, भांग, गांजा, चरस इत्यादि जो सेवन करते हैं, ऐसे बुरे संगत को भी, बुरी संगत को भी छोड़ देना चाहिए। ऐसे नशेड़ियों के संगत में लोग लगे हैं, लोग पास में बैठे सिगरेट पी रहे हैं, उसके पास में बैठे बात गपशप लड़ा रहे। अरे थोड़ा कुछ तो समझदारी बरतिए, दूर हो जाइए इनसे, दूर दूर दूर। हमें तो हित चाहने की अभ्यास डालनी है, बुरी संगत का त्याग करना है और कुछ नहीं करना।